हलो अबरिवन आप देखने करें कैपसुल का यूटूब चैनल और मैं हूँ आपका दोस्त बिजेंदर कुमार और आज का ये वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि आज के इस वीडियो में हम लोग डिसक्स करने वाले हैं च्वाइस फिलिंग के बारे में आज के इस च्वाइस फिलिंग बहुत जादा इंपॉर्टेंट होता है क्योंकि आप कैसा च्वाइस फिलिंग करते हो उसी के साबसे आपको कॉलेज मिलता है तो वीडियो को सुरू करने से पहले एक इंपॉर्टेंट बात में आप लोगों को बताना चाहता हूँ कि अभी तक जो भी कच्रा आपके दिमाग में भरा हुआ है उसको निकाल दो ठीक है बहुत सारी यूटूबर्स ने आपको बहुत सारी बाते बता रखी होगी कोई बोलते होंगे नहीं 50 से जादा 24 मत भरना नहीं तो कुछ नहीं मिलेगा कोई बोलते होंगे नहीं वहीं भरो जो मिलेगा जो म पे कोई भी video बना सकता है, अभी तुम वीडियो देख रहे हो, कल तुम अपना channel बनाओगे, अकल तुम वीडियो बनाने लोगोगे, तो यह अब तुमें decide करना है कि तुम किस पे भरोसा करोगे, तुम किस पे trust करोगे, ठीक है? तो यह हमारा जो channel है, यह company का चैनल है क्यारियर कैपसूल एक कंपनी है हमारी website लॉंच होने वाली है और यहां एक एनटी एंस और आईटी एंस की टीम है complete NET के teachers भी हमारे team में है, वह हमें mentor करते हैं, guide करते हैं तो मैं ये भरोसी के साथ कह सकता हूँ कि तुम हम पर भरोसा कर सकते हो ठीक है, तुम हमारी बात पर भरोसा करो, choice feeling जैसा मैं बता रहा हूँ उस तरह से करो जब result आएगा तो तुम्हें इस चीज का एहसास हो जाएगा कि तुमने जिस ब्यक्ति पे भरोसा किया वो सही निकला ठीक है तो चलो अब मैं वीडियो को सुरू करता हूँ कि च्वाइस फिलिंग कैसे करना है और यार वीडियो को लाइक जरूर कर देना और चैनल को सब्सक्राइब भी कर देना तो देखो च्वाइस फिलिंग करते समय है आपको ये ध्यान में नहीं रखना है कि किस कॉलेज में कितना सीट खाली है और आपको कौन सा कॉलेज मिल सकता है ठीक है आप ये मत सोचो आप क्या करो आप डिक्रीजिंग ओडर में च्वाइस भरते चले जाओ ठीक है टॉप से सुरू करो और बॉटम तक चले जाओ ठीक है लाइक स्ट्राइडिंग फ्रॉम सीएसे ओफ एनेटी तरची आप नीचे तक जाओ अभी मैं फटाफट ओडर बताऊंगा ओडर ध्यान में रखना और इसी ओडर में आपको च्वाइस फिलिंग करना है डिरेक मैं पॉइंट की बात करता हूँ एन नमबर अप तिंक्स मैं अल्लेडी बहुत सारे वीडियो में बता चुका हूँ तो इस वीडियो में मैं आपको पूरा एक च्वाइस फिलिंग का ओडर बता रहा हूँ कि आपको च्वाइस फिलिंग में डालना क्या है तो ये आप वीडियो मतलब आपके लिए बहुत जादा इंपोर्टेंट है तो आपको शुरू करना है एनटी तिर्ची के कम्प्यूटर साइंस से एनटी वरंगल का कम्प्यूटर साइंस एनटी सुरतकल का कम्प्यूटर साइंस जिसमें आईटी है उसका आईटी भी आप सांसना डालते जाओ इसके बाद आपको डालना है NAT अलहाबाद उसके बाद TAT अलहाबाद सबका CS आप डाल दो उसके बाद अगर आपका कुछ ऐसा है कि नहीं मुझे CS ही चाहिए या मुरा CS लेने का मन जादा है तो आप नीचे के कॉलेज का भी CS डालते चले जाओ लेकिन अगर ऐसा कुछ नहीं है तो आप फिर से उपर जाओ और NAT तिरची का electronics डालो या आपको लगता है कि नहीं मुझे electronics नहीं चाहिए mechanical चाहिए तो mechanical डालो similarly आप NAT वरंगल का डालो फिर सुरतकल का डालो फिर अलहाबाद का डालो ठीक है अब बात आती है अपने यहां तक डाल दिया 888 अलहाबाद के गाल अलहाबाद खतम हो गया ट्रिपलेटी अलावाद के बाद N.A.T. कालिकट, N.A.T. नागपूर, N.A.T. राउल केला के बाद सूरत, सूरत के बाद जैपूर, जैपूर के बाद आप भुपाल डालो या कुरुक छेतरा डालो, क्योंकि दोनों ही क्यों वाइलेंट है, दोनों ही अच्छे हैं, उसके ब जमसेथपूर के बाद जलंदर डालो, ठीक है, आप अगर लगता है कि आ नहीं, जलंदर में ही रहना है, अब थोड़ा सा आ जाएगा ना कि जो इक्वल लेबल की कॉलेज है, जमसेथपूर और जलंदर इस इक्वल लेबल का कॉलेज है, तो आप जलंदर को उपर कर लो, जलंदर को कुरुक्षेतरा के पास डालो, समझ रहे हो ना, ध्यान से देखना वीडियो को जो समझा रहा हूँ, जलंदर को कुरुक्षेतरा के पास डालो, ठीक है, जलंदर को कुरुक्षेतरा के पास डालो, उसके बाद दिल्ली डालो, फिर जमसेथपूर डालो, जमसेथ पते हैं इसको शिलचर और गोवा के उपर भी रख सकते हो है, उसके बाद अगर तल्ला डालो, अगर तल्ला के बाद उत्र खान के बाद पॉड्डू चरी डालो उसके बाद आब देखो NATS सारे अच्छे खतम होगे, आब बात आते है 2ITS की, ठीक है मैं डिर्रेक्ट आपको ये बता रहा हूँ कि आपको choice filling में डालना क्या है ठीक है कैसे डालना ये तो मैं बार बार बता चुका हूँ अब आति ये ब्रांज की बात कि आप ब्रांज किस ओरडर में डालोगे तो एक तरीका है कि आप टॉप 10 जो मैंने लिस्ट आपको बता है उसमें टॉप 10 के पहले अच्छे ब्रांज डाल लो ठीक है फिर टॉप 10 से 15 तक के CSE और EC डाल लो फिर उपर चले जाओ और उनके थोड़े खराब ब्रांज डाल लो जो टॉप के नेटीज है उनके थोड़ इस तोरब से डाल सकते ओओ एक और सिंपल सा तरीका है कि आपको एक और कॉलेज उठाओ एनेटी mirrors तिरुप 5 ब्रांज डाल दिया वरंगल उठाओ वरंगल का टॉप 5 ब्रांज डाल दिया तो ऐसी कांसलिंग वैसे बच्चे कर सकते हैं जिनको ब्रांज से मतलब नहींै त तो जो branch को preference नहीं देना चाहते हैं, उनके लिए सभी branch लगबग एक है, वो college को preference देना चाहते हैं, ठीक है, तो अभी तक मैंने आपको बता दिया था कि NITS खतम कर दिया था मैंने, NITS खतम होने के बाद जो अच्छे NITS हैं, North East का भी मैंने रखा है, बचा के रखा है, तो उ सिक्किम डालो, सिक्किम के बाद बाकी जो North East के NITS हैं, अगर आपको जाना है तो डालो, मेगाले हो गया, नागालेन, मिल्जोरम, मनीपूर, ठीक है, और नाचल प्रदेश, सरीनगर भी डाल सकते हो, अगर आपको North East में नहीं जाना है, तो आप AAAT डालो, ठीक है, Bokura डालो, Kalyyani भी डाल सकते हो, आंधरःपदेश दालो, भॉपाल डाल सकते हो, और इन सब के पहले, इन सब के पहले आप Kota भी डाल सकते हो, Kota को को आप आप कहां डालो, जैसे ही BAT Misra आपने डाला, Jivalpul डाला, गवालिये डाला, गवालिये डाला, काचे पूरम डाला, इसके पहले आप उना भी डाल सकते हो, उना भी अच्छा है, ट्रिपल एटी उना के पहले आप गुहांटी डालो, ठीक है, गुहांटी के आसपास में तिर्ची भी डालो, ठीक है, तिर्ची डालो, तिर्ची बगरा के बाद, अतलब तिर्ची बगरा के बाद आप नाकपु दालेका है कल्यानी डालो अंधरापतिए डालो बुपाल डालो सूरठ डालो और नहीं रायपूर अगर टला और लास्ट में आप जेनियू भी ढाल सकते हो इसके बास देखो ए और फिर से बोल दूंगा ना तो आप विडियो को देखते रहो लाइक करते रहो अपने डाउट्स पूछते रहो चैनल को सब्सक्राइब करो दोस्तों के साथ सेर करते रहो और GFTI में देखो आपके इसाब से डिपेंड करेगा लगबक सभी GFTI एक ही जैसा है तो आपका क्या प्रिफरेंस है आप कहां जाना चाहते हो उसके इसाब से डाल आएक इंडियन एक कॉलेज एक कॉलेज ऐसे फिजिक्स करके भी है इंटरनेशनल फिजिक्स ऐसे करके कुछ है वो भी अच्छा है ठीक है तो GFTI में लगबक बराबर है आपकी इसाब से पिन करता है कि आपको कहां रहना है सिटी का प्रिफरेंस कैसा है उसकी इसाब से डा ठीक है और कैसे जाना है अब जो बात आया की देखो जहां एनेटी खतम हो रहा है ना जहांसे ट्रिफ्लेय की सुरूर जहांसे अच्छी एनेटी का Zar na अच्छे नेटी मतलब अगर तल्ला खतम हो रहा है उत्राखंड खतम हो रहा है उसके बाद आप जो बाकी के नेटी इस बच गए जिनके आर जिसे राउल के ला है राउल के ला में आपको बहुत सारे पूर ब्रांच प्रोडक्शन मेटलर्जी माइनिंग तो ये सब डाल लो ठीक है तो अब मैं समराइज कर देता हूँ वीडियो को मैं ज्यादा लंबा नहीं करना चाहता हूँ आपको च्छाईस फिलिंग कैसे करनी है आपको टॉप से सुरू करना है तॉप का कॉलिस कौन सा रांकिंग नोट कर लो तर्ची वरंगल सुरतकल सुरतकल के बाद डालो जैपूर के बाद कुरुक्षेत्र डालो जमसेथ पूर डालो थोरा पहुत आगे पीछे चले कि कि यह लगबख सब सब देखो जो आसपास के नेटी जो लगबख बराबरी होते हैं ठीक है और जलन्दा डालो फिर उसके बाद दूर्गापो डालो जमसेथपूर मैंने ढूरो पार ब्रांश डालो जब पूर ब्रांश भी खतम होजाए आगर आपको पूर ब्रांश लेना है तो जैसे आपको मानिंग मेंटलर्जी लेना है तो यहीं से आप सुरू कर दो global ट्रव ट्रपले कांचे पूरम के बाद आप डाले लखना हूँ डालो ठीक है कोटा के आल्ए नोर्द के डालो नहीं ट्रप्लैटी्ज आलो नहीं ट्रपलैटीमें आप डाल सकते हो वह पाल डाक्ते हो या कांसलिंग का मैंने पूरा लग। अच्छा कॉलेज भाधा कणि करो और आपके सामन पूरा बोल दिया ओडर अब All the best for the CSEB and spot round counseling, मैं चलता हूँ और जाने से पहले चैनल को जरू सब्सक्राइब कर लेना, बाई बाई